हेलो नमस्कार, स्वागत है science zone coaching centre में। तो आज हम पढ़ेंगे कक्षा टेंथ का पार्ट वन science का पार्ट वन का नाम है रासायनिक अभिक्रियाएं एवं समीकरण। रासायनिक अभिक्रियाएं एवं समीकरण का पार्ट टू वीडियो देखेंगे। पार्ट वन वीडियो हो चुका है, पार्ट वन का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा, तो आप वहां से जाकर देख सकते हैं। तो आज हम पार्ट टू पढ़ेंगे, कक्षा टेंथ का पार्ट वन का पढ़ेंगे रासायनिक अभिक्रियाएं एवं समीकरण का। आज हम पार्ट टू वीडियो देखेंगे। अभिकारक, अभिकारक किसे कहते हैं? तो अभिकारक किसे कहते हैं? तो रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले तत्वों या यौगिकों को अभिकारक कहा जाता है। तो रासायनिक अभिक्रिया में जो तत्व या यौगिक भाग लेते हैं उसे अभिकारक कहा जाता है। तो अभिकारक किसे कहते हैं? तो रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले तत्वों या यौगिकों को अभिकारक कहा जाता है। यहाँ पे देखिए Mg plus O two, यहाँ पे रासायनिक अभिक्रिया हो रहा है, तो Mg plus O two रासायनिक अभिक्रिया में भाग ले रहे हैं। तो ये जो रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेते हैं उसे हम अभिकारक कहा जाता है। यहाँ पे Mg plus O two ये दोनों रासायनिक अभिक्रिया में भाग ले रहे हैं, तो ये जो रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेता है उसे अभिकारक कहा जाता है। तो यहाँ पे Mg plus O two हमारा अभिकारक है, ये रासायनिक अभिक्रिया में भाग ले रहा है, तो Mg plus O two हमारा अभिकारक हो गया। तो अभिकारक किसे कहते हैं? तो रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले तत्वों या यौगिकों को अभिकारक कहा जाता है। तो Mg plus O two हमारा क्या हो गया? Mg plus O two रासायनिक अभिक्रिया में भाग ले रहे हैं, तो Mg plus O two हमारा अभिकारक हो गया। तो अब हम पढ़ेंगे उत्पाद। उत्पाद किसे कहते हैं? तो उत्पाद रासायनिक अभिक्रिया के फलस्वरूप बने नए पदार्थ को उत्पाद कहते हैं। तो जो रासायनिक अभिक्रिया के फलस्वरूप जो नया पदार्थ बनता है उसे हम उत्पाद कहते हैं। तो रासायनिक अभिक्रिया के पश्चात जो नया पदार्थ बनता है उसे हम उत्पाद कहते हैं। तो यहाँ पे Mg plus O two ये हमारा रासायनिक अभिक्रिया हो रहा है। तो Mg plus O two को रासायनिक अभिक्रिया के पश्चात जब ये दोनों रासायनिक अभिक्रिया करेगा तो यहाँ पे एक नया पदार्थ बनेगा MgO, मैग्नीशियम ऑक्साइड। तो जो हमारा ये नया पदार्थ MgO बना, मैग्नीशियम ऑक्साइड बना, यही हमारा उत्पाद हो गया। तो जो रासायनिक अभिक्रिया के फलस्वरूप जो नया पदार्थ बनता है उसे हम उत्पाद कहते हैं। तो Mg plus O two के अभिक्रिया करने के बाद जो नया पदार्थ बना वो हो गया MgO।
मैग्नीशियम ऑक्साइड। तो मैग्नीशियम ऑक्साइड हमारा उत्पाद हो गया और Mg plus O two ये हमारा अभिकारक हो गया। तो अभिकारक और उत्पाद किसे कहते हैं समझ में आ गया होगा। जो रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेता है उसे हम अभिकारक कहते हैं और जो रासायनिक अभिक्रिया के फलस्वरूप जो नया पदार्थ बनता है उसे हम उत्पाद कहते हैं। तो अभिकारक और उत्पाद समझ में आ गया होगा। तो अब हम आगे पढ़ते हैं। अब हम पढ़ेंगे रासायनिक अभिक्रिया के पश्चात हुए परिवर्तन। तो रासायनिक अभिक्रिया के पश्चात क्या-क्या परिवर्तन होता है, तो चलिए हम देखते हैं। तो रासायनिक अभिक्रिया के पश्चात पहला परिवर्तन होता है गैस का उत्सर्जन, दूसरा होता है अवक्षेप का निर्माण, तीसरा होता है रंग में परिवर्तन, चौथा होता है अवस्था में परिवर्तन, पांचवा होता है तापमान में परिवर्तन। तो जब हमारा रासायनिक अभिक्रिया होगा तो उसके पश्चात क्या-क्या परिवर्तन होगा, तो ये सब हमारा परिवर्तन होगा। गैस का उत्सर्जन होगा, अवक्षेप का निर्माण होगा, रंग में परिवर्तन होगा, अवस्था में परिवर्तन होगा, तापमान में परिवर्तन होगा। तो रासायनिक अभिक्रिया के पश्चात हुए परिवर्तन ये हमारा है। तो रासायनिक अभिक्रिया के पश्चात ये ये हमारा परिवर्तन होता है रासायनिक अभिक्रिया के पश्चात। तो समझ में आ गया होगा रासायनिक अभिक्रिया के पश्चात क्या-क्या परिवर्तन होता है। तो गैस का उत्सर्जन, अवक्षेप का निर्माण, रंग में परिवर्तन, अवस्था में परिवर्तन, तापमान में परिवर्तन, ये हमारा रासायनिक अभिक्रिया के पश्चात परिवर्तन होता है। अब हम पढ़ेंगे रासायनिक अभिक्रिया के प्रकार। तो रासायनिक अभिक्रिया के कितने प्रकार होते हैं, हम रासायनिक अभिक्रिया के प्रकार पढ़ेंगे। तो रासायनिक अभिक्रिया के पहला प्रकार पढ़ेंगे संयोजन अभिक्रिया। संयोजन अभिक्रिया किसे कहते हैं, ये बोर्ड एग्जाम में पूछा जाता है कि संयोजन अभिक्रिया किसे कहते हैं। तो यहाँ पे आपको लिखना है संयोजन अभिक्रिया किसे कहते हैं। तो वैसी रासायनिक अभिक्रिया जिसमें दो या दो से अधिक पदार्थ आपस में संयोग करके एकल उत्पाद का निर्माण करते हैं उसे संयोजन अभिक्रिया कहते हैं। तो वैसे रासायनिक अभिक्रिया जिसमें दो या दो से अधिक पदार्थ आपस में मिल करके एक एकल उत्पाद का निर्माण करते हैं उसे संयोजन अभिक्रिया कहते हैं। तो समझ में आ गया होगा कि संयोजन अभिक्रिया किसे कहते हैं। संयोजन अभिक्रिया वैसी रासायनिक अभिक्रिया है जिसमें दो या दो से अधिक पदार्थ आपस में संयोग करके एकल उत्पाद का मतलब एक उत्पाद का निर्माण करते हैं उसे संयोजन अभिक्रिया कहते हैं। जैसे में यहाँ पे H two plus O two, ये दोनों दो अभिक्रिया है, H two plus O two दो उत्पाद है, ये दोनों आपस में मिलकर एकल उत्पाद का निर्माण कर रहे हैं। H two plus O two ये दोनों मिलकर के एक उत्पाद का निर्माण कर रहे हैं जिसका नाम है H टू ओ। तो H two plus O two ये दोनों आपस में संयोग करके एकल उत्पाद का निर्माण कर रहे हैं, उसे संयोजन अभिक्रिया कहते हैं। तो H two plus O two ये दोनों आपस में मिलकर एच टू ओ का निर्माण कर रहे हैं एकल उत्पाद का। ये दोनों दो उत्पाद है, H two plus O two ये दोनों आपस में मिलकर एकल उत्पाद का निर्माण कर रहे हैं एच टू ओ। जो एकल उत्पाद का निर्माण करते हैं उसे संयोजन अभिक्रिया कहते हैं। तो संयोजन अभिक्रिया किसे कहते हैं? वैसी रासायनिक अभिक्रिया जिसमें दो या दो से अधिक पदार्थ आपस में संयोग करके एकल उत्पाद का निर्माण करते हैं उसे संयोजन अभिक्रिया कहते हैं। संयोजन अभिक्रिया समझ में आ गया होगा। अब हम पढ़ेंगे आगे। अब हम रासायनिक अभिक्रिया के प्रकार में दूसरा प्रकार पढ़ेंगे। दूसरा प्रकार है वियोजन या अपघटन अभिक्रिया। वियोजन या अपघटन अभिक्रिया किसे कहते हैं? तो वियोजन अभिक्रिया को अपघटन अभिक्रिया भी कहते हैं। तो बोर्ड एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि वियोजन अभिक्रिया किसे कहते हैं या पूछा जाएगा अपघटन अभिक्रिया किसे कहते हैं, तो दोनों का उत्तर एक ही होगा। तो चलिए हम वियोजन या अपघटन अभिक्रिया किसे कहते हैं जानते हैं। तो वियोजन या अपघटन अभिक्रिया किसे कहते हैं? तो वैसी रासायनिक अभिक्रिया जिसमें एकल अभिकर्मक टूटकर छोटे छोटे उत्पाद का निर्माण करते हैं उसे वियोजन या अपघटन अभिक्रिया कहते हैं। तो वियोजन या अपघटन अभिक्रिया किसे कहते हैं? वियोजन या अपघटन अभिक्रिया में क्या होगा? जो एकल अभिकर्मक है, एकल अभिकर्मक टूटकर दो छोटे छोटे उत्पाद का निर्माण करते हैं। वियोजन या संयोजन, संयोजन अभिक्रिया के जस्ट उल्टा वियोजन अभिक्रिया है। संयोजन अभिक्रिया में क्या होता था? संयोजन अभिक्रिया में दो या दो से अधिक पदार्थ आपस में संयोग करके एकल उत्पाद का निर्माण करते थे, उसे संयोजन अभिक्रिया कहते हैं। और वियोजन अभिक्रिया में उसका उल्टा हो गया, इसमें क्या हो गया? इसमें एकल अभिकर्मक टूटकर छोटे छोटे उत्पाद का दो उत्पाद का निर्माण करता है। तो वियोजन अभिक्रिया में क्या होता है? वियोजन अभिक्रिया में एकल अभिकर्मक टूटकर दो छोटे छोटे उत्पाद का निर्माण करते हैं और संयोजन अभिक्रिया में दो छोटे छोटे पदार्थ मिलकर एक एकल उत्पाद का निर्माण करते हैं। तो वियोजन या संयोजन अभिक्रिया किसे कहते हैं समझ में आ गया होगा। अब हम बेहतर से देखते हैं वियोजन अभिक्रिया किसे कहते हैं। तो वियोजन अभिक्रिया वैसी रासायनिक अभिक्रिया है जिसमें एकल अभिकर्मक टूटकर छोटे छोटे उत्पाद का निर्माण करते हैं, उसे वियोजन या अपघटन अभिक्रिया कहते हैं। जैसे में C A C O three calcium carbonate, जब कैल्शियम कार्बोनेट को ऊष्मा देंगे तो ये दो पदार्थ में टूट जाएगा, दो गो उत्पाद को निर्माण करेगा, एक सी ए ओ और दूसरा C O two. Calcium carbonate को ऊष्मा देने पर ये एकल अभिकर्मक है, ये टूटकर दो छोटे छोटे उत्पाद का निर्माण कर देंगे।
ऐसी रासायनिक अभिक्रिया को वियोजन या अपघटन अभिक्रिया कहते हैं। तो सी ए सी ओ थ्री को ऊष्मा देने पर ये C A O plus C O two ये दो उत्पाद का निर्माण कर देता है। तो ऐसी रासायनिक अभिक्रिया जिसमें एकल अभिकर्मक टूटकर छोटे छोटे दो उत्पाद का निर्माण करते हैं उसे वियोजन या अपघटन अभिक्रिया कहते हैं। तो वियोजन या अपघटन अभिक्रिया किसे कहते हैं समझ में आ गया होगा। तो यदि आप अभी तक इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर लीजिए। इसी तरह से part one, part two, part three, part four, इस पार्ट वन का पूरा चैप्टर आपको इस YouTube चैनल में मिल जाएगा। तो अब यदि अभी तक इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर लीजिए। जय हिंद, जय भारत।